टॉपिक का नाम है provident fund. पहले हमें ये पता होना चाहिए कि सर provident fund होता क्या है, उसके बाद फिर हम इसके क्या क्या इम्प्लीमेशन सैलरी चैप्टर के अंदर होगा, क्या क्या प्रोविज़न है सैलरी चैप्टर से रिलेटेड वो देखेंगे। पहले तो provident fund देखते हैं होता क्या है नॉर्मली। तो अगर मैं बताऊं आपको सिंपल सी बात, provident fund देखिए provident fund क्या होता है आप सिंपल से समझिए। एक एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉयर, और इसके पास ढेर सारे एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, बहुत सारे इसके पास एम्प्लॉय काम करते हैं, और हर एक एम्प्लॉय इसके पास काम कर सकता है टिल द एज ऑफ 60, 60 सालों तक काम करेगा। 60 सालों के बाद होगा क्या, ये कहीं भी काम नहीं कर सकता, यानी सरकारी में भी नहीं कर सकता और ना ही प्राइवेट में कर सकता है। अपना काम कुछ ओपन करे, अपना खुद का बिजनेस करे, वो अलग बात है। मैं तो कहता हूँ इंडिया के अंदर एक ये ट्रेंड बहुत गलत ट्रेंड है। अब जब बहुत सारे ऐसे पर्सन भी हैं जो 60 साल में हालात ये हो जाती है कुछ नहीं कर सकते, लेकिन बहुत सारे ऐसे पर्सन भी है 60 के अंदर बहुत कुछ कर सकते हैं। तो रिटायरमेंट का उन्होंने एज रखा है ताकि दूसरे यंगेस्ट को अपॉर्चुनिटी मिले। तो 60 साल में जब रिटायरमेंट होगा तो हर किस्म के इंसान है। कुछ इंसान है जो पैसे को सेव करके चलता है, कुछ इंसान है जो पैसे को खर्च करके चलता है, हर तरीके का इंसान है। आपके आसपास मोहल्ले में देखोगे अगर कुछ ऐसे व्यक्ति होंगे सैलरी लाख रुपए है महीने की, लेकिन कंजूस नंबर 1। कुछ ऐसे व्यक्ति है सैलरी 5000 है, खर्च 50,000 के बराबर कर देते हैं वो। तो जिसकी सैलरी 5000 है और खर्चा 50,000 के बराबर शो ऑफ कर रहे हैं, उनको 60 के बाद याद आता है अपना पूरा कि हमने पहले क्या गलतियां की थी। और जो पैसे सेविंग करके चल रहे हैं उनको तो फर्क तब भी नहीं पड़ना, स्टार्टिंग में भी और एंड में भी। तो सर 60 के बाद कुछ एम्प्लॉय ऐसे हो सकते हैं, यहाँ पे मान लेते हैं कि ये एम्प्लॉय है, जैसे इसकी 60 एज होगी ये ऑफिस से बाहर हो जाएगा और इसने अपने लाइफ में, पूरे लाइफ में जो भी पैसा अर्न किया, जो भी पैसा कमाया, सारा खर्च करता गया, ये इसने बचाया ही नहीं। अब हालात इसके ये हैं कि इसे कहीं नौकरी भी नहीं मिलेगी और इसके ऊपर जिम्मेदारियां भी बहुत सारी है ना, इसका ने घर लिया ना मकान लिया, खर्च करता गया, सोचा कल करेंगे कल करेंगे और वक्त निकल गया। इसने क्या करा, फिर से दोबारा अप्रोच किया किसको, अपने मालिक को, एम्प्लॉयर को, कि भैया हमें दोबारा नौकरी पे रखिए, मेरे साथ ये ये मुसीबत है। अगर मालिक ने मना कर दिया तो इसके पास कोई चारा नहीं बचता, कोई भी चारा नहीं है। या तो इसके पास कोई एसेट्स हो तो बेच के खा लेगा, मैं मान के चलता हूँ इसके पास कुछ भी नहीं, नहीं है, कोई चारा नहीं है। तो अल्टीमेटली ये टेंशन में कुछ भी गलत कर सकता है, चोरी भी कर सकता है, सुसाइड भी कर सकता है, है ना। गवर्नमेंट को आपने वोट दिया है तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है कि आपका थोड़ा तो ख्याल रखे। तो अब ये चला जाता है, तो गवर्नमेंट ने क्या करा, इस एम्प्लॉयर के ऊपर एक रिस्ट्रिक्शन लगाया कि भैया इस टाइप के एम्प्लॉय बहुत सारे होंगे आपके पास, अगर इसकी सैलरी दस हजार रुपये है तो एम्प्लॉयर प्लीज आप इसको दस हजार मत दो, एम्प्लॉयर आप इसको दस हजार रुपये मत दो। इसको ऐसे व्यक्ति जो हैं पहचानना मुश्किल है, लेकिन मैं सभी व्यक्ति के ऊपर रूल लागू करता हूं, इसे नौ ही हजार दो। मतलब सर इसकी सैलरी तो मैंने इसको दस हजार बताई है, लेकिन why paying nine thousand rupees? बोला एक हजार रुपये काट लो इसकी सैलरी में से। एम्प्लॉयर को गवर्नमेंट ने इंस्ट्रक्शन दिया कि इसके सैलरी में से कितने काट लो आप, सर एक हजार रुपये कट करो, यानी टेन परसेंट कट कर लो। और ये टेन परसेंट हम एक और ऑर्गेनाइजेशन बना रहे हैं। गवर्नमेंट ने इंस्ट्रक्शन दिया कि भाई ये जो टेन परसेंट कट करोगे यहाँ डिपॉजिट कर देना, जिसको मैंने नाम दे दिया E P F, employee provident fund. तो इस एम्प्लॉय को हम नौ नौ हजार देंगे। अब मैं मान के चलूं अगर ये तीस साल काम करेगा तो तीस इंटू में बारह कितने दिन महीने हो गए, तीन सौ साठ महीने। हर महीने के अगर ये हजार रुपये बचा रहा है तो कितने रुपए हो गए, तो एक बहुत ऐसा हैंडसम अमाउंट इसको मिल सकता है जिससे अपना कोई रोजगार धंधा कर सके। लेकिन इतना भी ज्यादा नहीं मिल रहा कि बहुत अच्छा कर सके। गवर्नमेंट ने क्या करा, बोला भैया एम्प्लॉयर तुम्हें एक हजार रुपये कट करके यहां जमा करवाने हैं, सही है, लेकिन अब अपनी पॉकेट भी खाली करो थोड़ी सी और यहां जमा कराओ अपने पॉकेट से प्लस एक हजार और।
तो जो एम्प्लॉय का काटा ना पैसा और जमा कराया उसे बोलते हैं एम्प्लॉय का पैसा कट के जमा हुआ, यानी एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। और जो एम्प्लॉयर अपने पॉकेट से कट करके जमा कर रहा है इसे बोलते हैं एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन। यहाँ एक कंट्रीब्यूशन शब्द का इस्तेमाल मैं कर रहा हूं, कंट्रीब्यूशन मतलब जमा करवाना। पीएफ डिपार्टमेंट क्या करता है, जरूरत जब पड़ेगा इसको, इसको पेमेंट दे देगा। तो अब देखो अगर हजार ही काटते हैं तो इसके पैसे क्या हो गए, double. Now seven lakh rupees इस टाइम भी मैं बोलूँ तो अच्छा अमाउंट है बिजनेस करने के लिए। प्लस इसके ऊपर इंटरेस्ट भी दिया जाता है हमारा 9.5% के हिसाब से। तो अप्रॉक्स अगर किसी के सैलरी में से हर महीने हजार रुपए भी काटे जाए ना तो उसको रिटायरमेंट के टाइम पे 10 लाख रुपए तो इजीली मिल जाता है, जिसको बोलते हैं पीएफ का पैसा। पीएफ का पैसा 10 लाख रुपए मिल जाता है। तो गवर्नमेंट ने ये प्रोविजन बनाया और इंप्लीमेशन किसके ऊपर कर दिया, एम्प्लॉयर यानी किसी कंपनी के ऊपर। ये बोला कि भैया तुम्हें फॉलो करना होगा और ये फॉलो करना पड़ेगा। हम एक कानून बना देते हैं उन्नीस सौ बहत्तर, सॉरी उन्नीस सौ बहत्तर नहीं है, इसका कोई एक्ट ही नहीं वैसा तो। वैसे हम आपके ऊपर एक काम, काम कानून बना देते हैं कि आपको हर बार पैसा कट करना है पीएफ का और फिर जमा करना है, पैसा कट करके और फिर क्या कर देना है आपको, जमा करना है। सर हर एक एम्प्लॉय को करना है ऐसा नहीं है। बोला अगर तुम एम्प्लॉयर बहुत बड़े एम्प्लॉयर हो ना तभी एप्लीकेबल होगा तुम्हारे ऊपर ये रूल। अब मान लो मैं बहुत छोटा सा काम कर रहा हूँ और मैंने एक एम्प्लॉय रखा अपने पास, उसको मैं पाँच हज़ार रुपये महीने की सैलरी दे रहा हूँ, तो मैं पाँच सौ रुपये कट करके कहाँ जमाने कराने जाऊँ, कैसे होगा नहीं होगा, आप भी सोच के देखो कैसे, क्या प्रोसेस है सर, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। पहले मुझे अपनी कंपनी को रजिस्ट्रेशन कराना होगा यहाँ ले जाके। अब भैया एक एम्प्लॉय रखा है पाँच हज़ार दे रहा हूँ, रजिस्ट्रेशन कराऊंगा, फिर वहाँ का पर्सन आएगा यहाँ पे पूरे मेरे प्रेमिसेस को वेरीफाई करेगा, वेरीफाई करने के बाद ओके करेगा नहीं करेगा, कितनी सारी सरदर्दी हो जाएगी, सारे फाइल देखेगा, बोलेगा अटेंडेंस रजिस्टर बनाओ, ये बनाओ, वो बनाओ, फलना, बहुत सारी चीज़ें ऐसे ऐसी चीज़ें बोलेगा जो कि दिमाग मेरा ख़राब हो जाएगा। तो मेरे लिए तो पॉसिबल है ही नहीं सर ये। मैं बोलूँगा एम्प्लॉय तू छोड़ के चले जाए यहाँ से, जिससे तेरे से काम जितना मैं नहीं करवाऊंगा उससे ज़्यादा तो पीएफ वाला मेरे से काम करा लेगा। तो बोला गया भैया तुम्हारा कम से कम ऑर्गेनाइजेशन बड़ा हो, कम से कम कितने पर्सन होना चाहिए आपके पास, बीस। अगर आपके बीस पर्सन है आपके ऑर्गेनाइजेशन में तो हम आपके ऑर्गेनाइजेशन को एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन मानेंगे। आपको तो इस फॉर्मेलिटी से गुजरना ही होगा, आप रजिस्ट्रेशन कराइए।
कहाँ रजिस्ट्रेशन कराइए? पीएफ ऑफिस में। तो जब आप रजिस्ट्रेशन करा लेंगे तो उसके बाद आपकी जिम्मेदारी बनती है किसी भी तरीके का एम्प्लॉय हो। वैसे इसका लिमिट होता है, आप आगे पढ़ोगे ग्रेजुएटी बोनस पीएफ के अंदर लिमिट होता है कि एम्प्लॉय के सैलरी में से, अभी बस आपने ये समझना है एम्प्लॉय के सैलरी में से हमें कुछ पैसे डिडक्ट करना है और जितने पैसे मैंने डिडक्ट किए उतने ही मिला के मुझे जमा करवाने हैं। एम्प्लॉयर की मर्जी है, एम्प्लॉय की, सॉरी, एम्प्लॉय की मर्जी है, जो ये एम्प्लॉय है इसकी मर्जी है तो पूरी की पूरी सैलरी जमा करवा सकता है वो। बोले भैया दस, दस में से एक हजार काटा, हजार भी क्यों काट रहे हो, पूरे दस रख लो, मेरे बहुत सारे मकान उकान है, किराए से गुजारा चल रहा है, जमा करते रहो, बाद में लूंगा। तो क्या मालिक भी दस हजार जमा कराएगा? नहीं। गवर्नमेंट ने बोला ऐसे तो भैया मालिक बर्बाद हो जाएगा। इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाया, मैक्सिमम ट्वेल्व परसेंट आप जमा कराइए, आपकी इच्छा है तो बीस पचास करवाइए, हमें क्या लेना देना। हमने रिस्ट्रिक्शन लगा दिया कि आपको बारह परसेंट के बराबर इक्विवेलेंट अमाउंट यहाँ जमा करवाना ही करवाना है। तो आप ध्यान से सोचो ना, तो एम्प्लॉय की जो सैलरी है ना, नौ हजार उसके हाथ में मिले और दो हजार रुपये उसके नाम से जमा हो गए, तो उसकी सैलरी दस हजार हुई या ग्यारह हजार? ग्यारह हजार हो गई उसकी सैलरी, है ना। उसकी सैलरी कितनी मानी गई सर? ग्यारह हजार रुपये उसकी सैलरी मानी जाएगी। तो यहाँ पे एक मैंने बताया एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन, कौन सा होता है एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन? जो ये अपने पॉकेट से निकाल के दे रहा है। एक है एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन जो एम्प्लॉय के सैलरी में से कट करके जा रहा है, और मैंने अपने आप को गवर्नमेंट में रजिस्ट्रेशन करवा लिया। लेकिन बहुत बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं भैया गवर्नमेंट तुम्हारा रूल बकवास है, तुमने बोला है दस बारह परसेंट कट करके दो, मेरा तो मन कर रहा है पंद्रह परसेंट दे। यानी एम्प्लॉयर ने गवर्नमेंट के रूल को बेकार रूल बना दिया। गवर्नमेंट ने बोला अच्छा आप बताओ कैसे मेरा रूल बेकार है। एम्प्लॉयर बोलता है तुमने बोला कि भैया कम से कम दस काटो, हम तो बीस काट के और बीस और लगा के जमा करना चाहते हैं, हम तो एम्प्लॉय की भला चाहते हैं, एम्प्लॉय की भलाई में हमारी भलाई है। आप साढ़े नौ परसेंट का ब्याज दे रहे हो, मैं पंद्रह परसेंट का ब्याज दूंगा हर साल। तो गवर्नमेंट बोलेगा ये तो भाई हमसे ज़्यादा अच्छी प्लानिंग दे रहा है। गवर्नमेंट ने बोला तुम्हारा पीएफ में रजिस्ट्रेशन माफ कर दिया, चलो आप मत करवाओ रजिस्ट्रेशन, आप ये सारे जो हम पीएफ डिपार्टमेंट में करेंगे ना वो अपने पास ही आप ये डॉक्यूमेंट सारे मेंटेन करिए। हमारा एक ऑफिसर विजिट के लिए जरूर आएगा, कहीं आपने झूठ बोल दिया मुझे अभी और आप कुछ कर नहीं रहे, हमारा ऑफिसर आएगा विजिट के लिए, बस ज़्यादा परेशान नहीं करेगा, विजिट के लिए आएगा, सब देख लेगा, हाँ भाई एम्प्लॉय से पूछ लेगा ठीक ठाक चल रहा है, वो चला जाएगा चुपचाप। कोई लास्ट डेट का ऐसा बाउंडेशन नहीं है कि लास्ट डेट में जमा करवाना है, पेनल्टी लगेगा, फाइन लगेगा, करवाना ही करवाना है, ऐसा नहीं।
तो ऐसा, ऐसे एम्प्लॉय को बोलेंगे वो रजिस्टर्ड नहीं हुआ, उसे बोलेंगे अनरजिस्टर्ड एम्प्लॉय। तो सर यहाँ दो बातें और निकल के आ गई, एम्प्लॉयर हमारा यानी कंपनी हमारा रजिस्टर्ड भी हो सकता है, अनरजिस्टर्ड, दोनों बातें क्या है, पॉसिबल है। तो सर जो रजिस्टर्ड होता है ना उसको बोलते हैं रिकॉग्नाइज्ड, और जो रजिस्टर्ड नहीं होता उसको बोलते हैं अनरिकॉग्नाइज्ड। सिंपल सी बात है, रिकॉग्नाइज का मतलब क्या है, आप ऑथराइज हो, आप रजिस्टर्ड हो। अनरिकॉग्नाइज का मतलब क्या है, आपने रजिस्ट्रेशन, अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप रजिस्ट्रेशन नहीं कराने जा रहे, सरकार ने आपको कुछ बेनिफिट्स दे दिया, रिलैक्सेशन दे दिया कि आप मत करवाइए। और ये तभी प्रोबेबिलिटी हमारा पॉसिबिलिटी होता है जब आपके रूल बेहतर हो गवर्नमेंट के रूल से एम्प्लॉय के फेवर में। अगर कोई एम्प्लॉयर बोलता है भैया हमारे ऊपर से ये हटा दो पीएफ का, आप दस दे रहे हो मैं नौ काट लूँगा, आप कितना ब्याज दे रहे हो नौ परसेंट, मैं दो ही परसेंट ब्याज दूँगा, तो गवर्नमेंट बोलेगा नहीं हटेगा, तो मेरे ऊपर तो लगेगा ही लगेगा। तो सर पहले पीएफ को समझना, पीएफ क्या है, provident fund. Provident fund वो अमाउंट होता है जो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय के सैलरी में से काट लेता है और उस अमाउंट को गवर्नमेंट के पास जमा करवा देता है और सेम अमाउंट मिला करके गवर्नमेंट के पास जमा करवा देता है। अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी, मैंने बोला इसकी सैलरी दस हजार है, तो एक्चुअल दस हजार नहीं है, कितनी है, ग्यारह हजार। अब मैं इस एम्प्लॉय से बोलूं कि भैया तू ग्यारह हजार सैलरी के ऊपर टैक्स दे, तो ग्यारह हजार दस पे तो तेरे को टैक्स देना चाहिए, तो एम्प्लॉय बोलेगा नो ही आए मेरे हाथ में। तो मैंने बोला दस तो छोड़, तुझे ग्यारह हजार पे टैक्स देना होगा। कितने पे टैक्स देना होगा, ग्यारह हजार। दस तो तेरी सैलरी है, बोला हाँ। बोला एक हजार देखो एम्प्लॉयर अपने नाम से जमा करवा रहा है। तो बोला यार एम्प्लॉयर का तुमने करवाया, फिर उस पर मैं टैक्स ही दे रहा हूँ, तो अल्टीमेटली एम्प्लॉयर वाला जो तुम बोल रहे हो कि हजार जमा कर रहा है, तीस परसेंट टैक्स दे दूँगा मैं इस एम्प्लॉयर वाले पे, तो सात सौ ही तो जमा हुए, क्या फायदा हुआ हमारा। गवर्नमेंट ने बोला चलो इसके ऊपर हम माफ कर देंगे, सर्टेन परसेंटेज क्या करेंगे, माफ कर दिया जाएगा आपका इसके ऊपर, ठीक है ना, कुछ परसेंटेज। तो सर यहाँ पे हमारे निकल के आते हैं दो तरीके के provident fund, recognise provident fund और एक, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि रिकॉग्नाइज provident fund में किसकी बात कर रहा हूं और अनरिकॉग्नाइज प्रोविडेंट में किसकी बात कर रहा हूं। अब रिकॉग्नाइज provident fund हो चाहे अनरिकॉग्नाइज provident fund हो, इसके अंदर दो पार्ट हो जाते हैं, दो लोगों के कंट्रीब्यूशन होते हैं बेसिकली। सर किस किस के होंगे बताओ कंट्रीब्यूशन? एक होगा हमारा एम्प्लॉयर का, एक होगा हमारा एम्प्लॉय का, ठीक है ना। यानी सर कंट्रीब्यूशन की बात करें तो दो लोगों के, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय।
अब बात करते हैं कंट्रीब्यूशन की, और आज के बाद मैं इसको ना बोलूंगा आरपीएफ, स्टैंडर्ड वर्ड है, कई बार एग्जाम में भी यूज कर लेते हैं, और इसको बोलूंगा मैं, समझ जाना आरपीएफ यूआरपीएफ। इसके अलावा भी बहुत सारे provident fund है, स्ट्रेचरी provident fund है आपका, सुपर एनिमेशन फंड है, तो उस फंड की अभी चर्चा करने का कोई आवश्यकता नहीं है, एग्जाम में पूछा भी नहीं जाता है। जैसे ही खत्म हो रहा होगा चैप्टर तो जो छोटे-छोटे से पॉइंट्स हमारे पेंडिंग रह जाएंगे, जो एग्जाम के लिए इरेलीवेंट है, मैं फटाफट बोलता जाऊंगा और वो खत्म होता जाएगा, ठीक है ना। तो सर आरपीएफ में रिकॉग्नाइज की अगर हम बात करें तो कंट्रीब्यूशन के अंदर दो लोगों के सर कंट्रीब्यूशन होंगे, एक होगा एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन, एक होगा एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, ठीक है ना। एक होगा एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन और एक होगा एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन। सर इसके साथ साथ जब हम कंट्रीब्यूशन करेंगे तो इसके ऊपर मिलेगा ब्याज, इसके ऊपर मिलेगा इंटरेस्ट। तो गवर्नमेंट का दोनों पे नजर है आपके, जमा करोगे उसके ऊपर भी नजर है और जो उस पर ब्याज मिलेगा उस पर भी नजर है। तो बोला भैया एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन रहेगा, यानी मालिक जो कंट्रीब्यूशन देगा बारह परसेंट, बारह परसेंट ऑफ सैलरी एग्जेम्प्ट होगा। मतलब सर दस हजार रुपए अगर सैलरी है तो बारह सौ रुपए अगर एम्प्लॉयर दे रहा है तो आपके सैलरी में जोड़ेंगे ही नहीं हम। लेकिन तेरह सौ रुपए अगर वो दे रहा है तो हो गया बारह परसेंट से ज्यादा, तो बारह सौ माइनस करके सिर्फ सौ रुपए एम्प्लॉयर वाला पार्ट आपके सैलरी में जोड़ा जाएगा। मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन लूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि अगर कोई एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन कर रहा है आपके पीएफ में तो आपके सैलरी में नहीं जोड़ेंगे हम। जैसे मैंने बोला था ना ग्यारह हो गई तुम्हारी सैलरी, ग्यारह पे टैक्स दो, तो गवर्नमेंट ने बोला ऐसा नहीं है दस पे ही टैक्स देना, लेकिन आपका जो एम्प्लॉयर दे रहा है ना वो हम चेक करेंगे कि सैलरी का कितना परसेंट दे रहा है। सैलरी का अगर वो बारह परसेंट तक दे रहा है तो आपके सैलरी का पार्ट ही नहीं है, लेकिन अगर बारह परसेंट से ज्यादा का कंट्रीब्यूशन कर रहा है वो, मान लेते हैं दस सैलरी था और मेरा मालिक पंद्रह सौ रुपये जमा करता है, अब मेरे से तो पंद्रह सौ काट रहा है, पंद्रह सौ तो कितने परसेंट हो गए, पंद्रह परसेंट हो गए ना। तो सर गवर्नमेंट ने अलाउड कितना कर रखा है जिस पे टैक्स नहीं दूंगा, बारह परसेंट, तो बारह सौ रुपए टैक्स नहीं लगेगा। जो तीन सौ रुपए एक्सेस जमा कर दिया है मालिक ने अपने जेब से, मेरे में से काट ले उसका मतलब नहीं है, अपने जेब से जो एक्सेस जमा कर दिया उस पर टैक्स देना पड़ेगा।
इसके बाद हम आगे बात करें तो sir what about employee contribution? Sir employee contribution salary का पार्ट ही नहीं है, बल्कि इसका डिडक्शन मिल जाता है। डिडक्शन गवर्नमेंट ने दिया एटीसी में, यानी डबल फायदा। सर डिडक्शन इसलिए दिया क्योंकि हमें एम्प्लॉय को मोटिवेट करना था। अब ये जो रूल बना है ना provident fund, कोई एम्प्लॉय जाके एम्प्लॉयर से झगड़ा कर ले, लड़ाई कर ले, मैं तो नहीं कटवा रहा पैसे, मैं कुछ भी करूँ, साठ के बाद मैं मर जाऊँ, तुम्हें क्या मतलब, बोल सकता है वो लड़ाई में? तो भाई एम्प्लॉयर बोलेगा भैया लिख के दे दे तू, मैं तेरा नहीं काटूँगा। तो आपका provident fund कटता जरूर है, लेकिन अगर आपने वहाँ ऑब्जेक्शन किया और एम्प्लॉयर से बोलो मुझे नहीं कटवाना provident fund, तो नहीं कटेगा वो। तो हमें एम्प्लॉय को थोड़ा मोटिवेट करना चाहिए, भैया कटवा लो और फायदा होगा। एक तो देखो मालिक तुम्हें दे रहा है वो भी टैक्स नहीं लगेगा, और जो तुम जमा करवा रहे हो जीटीएस में से एटीसी में डिडक्शन भी दे देंगे। मान लो तुम्हारी सैलरी दस लाख आ रही है, मान लो तुम्हारी सैलरी दस क्या या सात लाख रुपए आ रही है, टैक्स दोगे? देना पड़ेगा। तो सात लाख में से मान लेते हैं कि एक लाख रुपए तो एम्प्लॉयर का पीएफ का पैसा है, मैंने बोला इस पे तो टैक्स ही नहीं ले रहा, और एक लाख रुपए तुम्हारा पैसा है, तो बोला चलो इसका एटीसी में डिडक्शन दे रहा हूँ मैं, तो अल्टीमेटली आपके कितनी इनकम बनी? पाँच लाख पे वैसे भी टैक्स नहीं है। तो क्या एम्प्लॉय बोलेगा कि मेरे डिडक्शन मतलब कि मत काटो? नहीं बोलेगा। बोलेगा अगर मैंने बोला मत काटो तो ना तो मुझे ये बेनिफिट मिलेगा और ये तो मिलना भी नहीं है, तो मेरी सैलरी आ जाएगी उठ के छह लाख, और छह लाख पे मुझे अच्छा खासा टैक्स, इससे अच्छा भैया काट लो, डबल बेनिफिट तो मिल रहा है। तो अगर एम्प्लॉयर की कंट्रीब्यूशन की बात करें तो बारह परसेंट तक एग्जेम्प्ट है, in excess of twelve percent will be taxable, और एम्प्लॉय के केस में एटीसी में डिडक्शन मिल जाता है। अब इंटरेस्ट, गवर्नमेंट की नजर उसके इंटरेस्ट पे, बोला भैया इंटरेस्ट भी कमा रहे हो तुम, उस पर भी टैक्स लेंगे। तो गवर्नमेंट ने बोला भैया इंटरेस्ट जब कमा रहे हो तो इसके ऊपर टैक्स लिया जाएगा, लेकिन नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तक एग्जेम्प्ट होगा, nine point five percent will be exempt, बाकी in excess of nine point five percent will be taxable. Sir समझा नहीं, नौ पॉइंट पांच परसेंट मान लो आपका पीएफ में पैसा जमा हो गया एक लाख रुपया, एक साल का ब्याज मिला दस हजार रुपया, तो कितने परसेंट ब्याज मिला बताओ? मैंने बोला साल में मैंने जमा कर दिया पीएफ में एक लाख रुपए और ब्याज मिला मुझे दस हजार रुपए, तो बताइए कितने परसेंट हो गया? गवर्नमेंट कहता है भैया तुम्हें ब्याज मिल गया दस परसेंट के बराबर, लेकिन हमने एग्जम्पशन आपको दिए सिर्फ साढ़े नौ परसेंट के बराबर। अगर नाइन पॉइंट फाइव परसेंट निकाले तो बनना चाहिए था तो आपको मिला कितना? तो 500 एक्स्ट्रा मिल गया ना, तो वो जो एक्स्ट्रा वाला 500 है वो सैलरी में जोड़ दिया जाएगा आपका, वो सैलरी में जोड़ दिया जाएगा। मे बी तब मंथ से कैलकुलेट करेंगे। देखिए अब कुछ बच्चे इंटरेस्ट के अंदर पूछ रहे हैं कि सर इंटरेस्ट का कैलकुलेशन कैसे होगा, नहीं होगा, वो सब एग्जाम में इंटरेस्ट कैलकुलेट करके दे रखा होगा, आपको कुछ नहीं निकालना, कुछ नहीं निकालना, सब कैलकुलेट। नाउ साउंड इज शायद ठीक है, आपको कुछ भी नहीं निकालना। पहले यहां तक समझ में आया तो फटाफट क्विकली बताओ सर, provident fund दो तरीके के हैं, recognise provident fund, unrecognise provident fund. Recognise provident fund में दो के कंट्रीब्यूशन होगा, एम्प्लॉयर का और एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन 12% तक एग्जेम्प्ट है, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन का तो कुछ करना ही नहीं, अल्टीमेटली डिडक्शन भी मिल जाएगा कहां पे जाके 80। इंटरेस्ट अगर दिया तो इंटरेस्ट में 9.5% तक एग्जेम्प्ट होगा, बैलेंस विल बी टैक्सेबल। ठीक है, अब बोला भैया अभी तो जमा कर रहे हो लेकिन निकालोगे तो बहुत सारा पैसा मिलेगा। अब आप सोचो आपको एक बार में 20-30 लाख रुपए मिल जाए, और मिलेगा ही, आप जानते हो पीएफ के अंदर तो मिलता ही है सर, पीएफ में तो मिलता ही है, है ना, पीएफ में पैसा तो मिलेगा। जब आपको पैसा मिलेगा तब भी गवर्नमेंट का उसके ऊपर नजर रहता है। तो अभी मैं सिंपल सी बात कर रहा हूं कि जब विड्रॉल होगा retirement के टाइम पे तो प्रोविडेंट का फंड कितना भी पैसा निकले वो एग्जेम्प्ट होता है, क्योंकि उसके ऊपर टैक्सेबल हमने जमा करते टाइम पे ही सारा रूल बना दिया है। जब जमा करते टाइम पे इतने सारे रूल हैं तो जब निकालोगे तो सारा क्या होगा, एग्जेम्प्ट। तो जब आपका विड्रॉल होगा, विड्रॉन करोगे जब, सर विड्रॉल के टाइम पे क्या होगा, विड्रॉल के टाइम पे क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट। यहां तक कोई दिक्कत? बाकी ये वाला पोर्शन तो मैंने लिख दिया, एग्जाम में कभी आता नहीं ये वाला पार्ट विड्रॉल वाला, बाकी ये वाला पार्ट तो हमेशा आता है। अब बात करते हैं sir you unrecognised provident fund. तो अनरिकॉग्नाइज्ड provident fund ने एम्प्लॉयर चैलेंज करके गया था, हमारे कानून तुमसे अच्छे हैं और हमारे एम्प्लॉय तुम्हारे कानून से ज्यादा हमारे ऊपर विश्वास करते हैं। बोला अच्छा तो फिर हम एम्प्लॉयर को क्यों मोटिवेट करें एटीसी में डिडक्शन मिलेगा? क्योंकि हमारे से अच्छा कानून है तो एम्प्लॉय खुद ही करेगा। और तुम पैसे उसके ज़्यादा डाल रहे हो तो हम वो भी एम्प्लॉय से टैक्सेबल नहीं लेंगे। तुम एक चीज़ बोल रहे हो बेहतर है हमारा, हम दोनों चीज़ें कर रहे हैं, नहीं लेंगे उससे टैक्सेबल। लेकिन जब एम्प्लॉय निकालेगा तब टैक्सेबल होगा। यानी अनरिकॉग्नाइज फंड में फिर से देखा जाए तो दो बातें निकल के आती हैं, यहाँ भी दो बातें हैं, कंट्रीब्यूशन और विड्रॉल, ठीक है ना। इंटरेस्ट तो अलग मैटर है ही है। तो सेम सर यहाँ भी दो बातें निकल के आ सकती है। आप एक क्या कर सकते हो कंट्रीब्यूशन, एक कर सकते हो विड्रॉल। एक करोगे कंट्रीब्यूशन, एक करोगे विड्रॉल। तो मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ विड्रॉल का, कंट्रीब्यूशन का। सर अगेन कंट्रीब्यूशन में क्या क्या हो सकता है बताओ, कौन कौन से कंट्रीब्यूशन होंगे यहाँ पे, बोलो। कंट्रीब्यूशन कौन से होंगे? एम्प्लॉयर के, बिल्कुल जितना मन करे, मैंने बोला ना पूरी सैलरी कटवा लो भाई, लेकिन घर से लाके नहीं देना बस, ठीक है ना। अब अनरिकॉग्नाइज्ड provident fund में जब कंट्रीब्यूशन की बात आएगी तो सर यहाँ पे भी वही दोनों कहानी घूम फिर के है कि एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूशन करेगा और एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूशन करेगा, एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूशन करेगा और एम्प्लॉय, डबल ई मैं एम्प्लॉय को बोल रहा हूँ और ई आर मैं एम्प्लॉयर को बोल रहा हूँ। तो सर जब दोनों कंट्रीब्यूशन करेगा ना तो यहाँ पे कोई प्रोविजन नहीं है, यहाँ पे हमारा देखा जाए ना तो कोई ट्रीटमेंट नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे सैलरी का नॉट पार्ट, हमारे सैलरी का पार्ट ही नहीं है सर यहाँ पे तो। यानी अगर एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन रहा दस हजार, एम्प्लॉयर का दस हजार, कुछ नहीं करना, एग्जाम हटाओ भैया, ये सैलरी का पार्ट नहीं है। एक एक एग्जाम्पल लेंगे ना तो देखना पता चल जाएगा आपको। लेकिन सर जब विड्रॉल करोगे आप, जब क्या करोगे विड्रॉल, जब विड्रॉन करते हो आप तो सर विड्रॉन जब करिएगा आप तो ऐसे केस में अब जब आप विड्रॉन करिएगा तो दो बातें आएँगी, एक तो कंट्रीब्यूशन जो आपने जमा किया वो निकल के आएगा और एक इंटरेस्ट जो है वो निकल के आएगा। यानी जब विड्रॉन करोगे रिटायरमेंट के बाद या कभी भी, तो एक कंट्रीब्यूशन विड्रॉन करने वाले हो आप, एक इंटरेस्ट विड्रॉन करोगे।
थोड़ा मैं बता भी दूं, शायद कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो जाए। देखिए मैंने यहां बताया था कंट्रीब्यूशन किया, अब पैसा जमा कर लिया इसने बहुत सारा, ढेर सारा पैसा जमा हुआ। अब जब रिटायर होगा मेरा वो एम्प्लॉय, तो रिटायरमेंट के बाद यहां से पैसे निकालेगा। तो मान लेते हैं इसने दस हजार हजार ही जमा करे तो कितने निकालेगा, दो हजार रुपए निकालेगा, और प्लस इसके ऊपर इसे पांच सौ रुपए का ब्याज भी मिल गया। मान लो एक ऐसा एग्जांपल ले रहे हैं। तो उसने कितने निकाले रिटायरमेंट के टाइम पे, पच्चीस सौ रुपए। तो कुछ तो जो उसने जमा किए थे वो निकल के आए, और कुछ क्या निकल के आए, तो जो जमा किए थे वो कितने निकल के आए, दो हजार। अब उस दो हजार में भी दो पार्ट है, कुछ मैंने जमा किए थे, कुछ एम्प्लॉयर ने जमा किए थे। और इंटरेस्ट में भी दो कहानी है, कुछ मेरे वाले जमा का ब्याज होगा और कुछ जो कंपनी वालों ने जमा किया था उसका ब्याज होगा। तो सेम मैं यहां बताना चाहता हूं, जब हम विड्रॉल करेंगे तो कंट्रीब्यूशन दो लोगों के विड्रॉल होंगे, एक एम्प्लॉयर वाला कंट्रीब्यूशन विड्रॉल होगा और एक सर एम्प्लॉय वाला कंट्रीब्यूशन विड्रॉल होगा। इंटरेस्ट की बात करें तो दो लोगों का होगा, एक एम्प्लॉयर वाले कंट्रीब्यूशन के ऊपर इंटरेस्ट निकलेगा, एक एम्प्लॉय वाले कंट्रीब्यूशन के ऊपर इंटरेस्ट निकलेगा। सर ये तो बड़ा कंफ्यूजन है। चलिए सर, जो एम्प्लॉयर वाला कंट्रीब्यूशन पे निकलेगा ना, जो एम्प्लॉयर वाले के कंट्रीब्यूशन पे निकलेगा, निकालते टाइम पे fully taxable as a salary, as a salary. देखो यहां पे गवर्नमेंट ने थोड़ा सा चालाकी दिखाया। अब यहां पे क्या था, इस वाले पॉइंट में एम्प्लॉयर वाला जो पोर्शन था ना उसके ऊपर बारह परसेंट के बाद का टैक्सेबल था, लेकिन यहां पे एम्प्लॉयर वाले पोर्शन के ऊपर पूरे पे टैक्सेबल लगा दिया। एक तो यहां पे नुकसान हो गया बेचारे का, दूसरा एम्प्लॉय वाले के कंट्रीब्यूशन पे यहां पे टैक्सेबल तो कर ही नहीं सकते भैया, तुम सैलरी में जोड़ रहे हो, तो एम्प्लॉय वाले पे तो यहां भी टैक्सेबल नहीं था, लेकिन यहां एग्जेम्पशन था, यहां पे नो एग्जेम्पशन, नो डिडक्शन। जो एटीसी में आपको दिया था ना मैंने, वो यहां पे नहीं मिलेगा। यानी यहां पे गवर्नमेंट ये चाहता है कि भैया हम ऐसे कानून बनाएं जिससे कि एम्प्लॉय अपोज करे एम्प्लॉयर का और एम्प्लॉयर को मजबूरन हमारे कानून के अंदर आना पड़े और पैसा हमारे पास जमा हो और हमें सस्ते रेट पे ब्याज मिले, सस्ते ब्याज पे, क्योंकि बहुत सारे एम्प्लॉय है भाई, कितने सारे एम्प्लॉय है, सब जमा कर रहे हैं तो गवर्नमेंट के पास कितना सारा पैसा आता होगा। और जब गवर्नमेंट के पास इतना सारा पैसा आएगा तो गवर्नमेंट बताओ बाहर से लोन लेके क्या करेगा? उसने इंडिया से ही लोन ले लिया और इंडिया से ही काम चला लिया। तो गवर्नमेंट चाहता है भैया तुम रिकॉग्नाइज कराओ, तुम्हारे रूल अच्छे हैं तो क्या है, आपको रिकॉग्नाइज कराओ। इसलिए बोला नहीं कराओगे तो हम ये बेनिफिट नहीं देंगे। अब इंटरेस्ट की बात है, यहाँ पे इंटरेस्ट पे 9.5% तक एग्जेम्प्ट था, बैलेंस टैक्सेबल था। यहाँ पे बोला जो एम्प्लॉयर वाले पे मिलेगा आपको इंटरेस्ट फुल्ली टैक्सेबल, और जो एम्प्लॉय वाला मिलेगा वो भी फुल्ली टैक्सेबल। लेकिन सर एम्प्लॉयर वाला जो टैक्सेबल होगा और एम्प्लॉय वाला जो टैक्सेबल होगा, एम्प्लॉय वाला टैक्सेबल जो होगा वो होगा अदर सोर्स में जाके। मैं ओएस लिख रहा हूँ यहाँ पे, अदर सोर्स, ओएस लिख दिया मैंने, अदर सोर्स में टैक्सेबल होगा। और ये वाला जो टैक्सेबल होगा वो टैक्सेबल होगा हमारा सैलरी में। ये वाला जो टैक्सेबल होगा ना, थोड़ा स्पेस कम है, ये होगा सैलरी में। थोड़ा सा देख के लिख लीजिएगा बस, मेरे पास थोड़ा सा स्पेस कम रह गया, ठीक है। ये वाला टैक्सेबल होगा सैलरी में। एक बार फटाफट अनरिकॉग्नाइज को देखें तो भैया अनरिकॉग्नाइज provident fund में जमा करते समय पे कोई कानून नहीं बना हुआ है, उसके ऊपर कुछ रूल ही नहीं है, ध्यान ही नहीं देना आपने। लेकिन जब निकालोगे तो ध्यान देना होगा कि एम्प्लॉयर का कितना निकला जमा और एम्प्लॉय का कितना निकला। एम्प्लॉयर का जो भी जमा निकला सारा सैलरी का पार्ट टैक्सेबल है, एम्प्लॉय का तो कुछ होता नहीं है। और ब्याज के ऊपर भी ध्यान देना है कि एम्प्लॉयर का कितना ब्याज निकला और एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन पे कितना ब्याज निकला। एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन वाले पे ब्याज पे अगर देखा जाए एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन पे तो वो तो सैलरी में टैक्सेबल हो जाएगा, एम्प्लॉय वाले का ब्याज भी टैक्सेबल होगा लेकिन सैलरी में नहीं होगा, कहां होगा? अदर सोर्स में होगा। जैसे आप एफडी कराते हो ना, अपने पैसे जमा करते हो तो उस पर ब्याज मिलता है, तो वो कहाँ टैक्सेबल हो जाता है? Other source. गवर्नमेंट ने बोला हम भी ये मान लेंगे एम्प्लॉय कि तुमने इनके पास पैसे जमा कराए थे और वहाँ से आपको ब्याज मिला है, एक तरीके से बैंक ही है, और वहाँ से जो भी इंटरेस्ट मिलेगा वो अदर सोर्स में ले जाकर टैक्सेबल कर देंगे। लेकिन एम्प्लॉयर ने आपको पैसा दिया है दो दो, डबल डबल, एक तो कंट्रीब्यूशन दे रहा है एम्प्लॉयर और ब्याज भी दे रहा है, तो ये तो आपको सैलरी दे रहा है, तो सैलरी का पार्ट मान के उसको एड ऑन कर दिया जाएगा। तो ये विड्रॉल कब होता है सर? ये रिटायरमेंट के बाद भी होता है, रिटायरमेंट के ड्यूरिंग द बिटवीन भी होता है। तो एक क्वेश्चन देखेंगे तो बहुत क्लियर हो जाएगा हमें। एक क्वेश्चन मैं करवाऊँगा अभी, सिंपल सा तीन चार एग्जाम्पल लेंगे तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, इसमें आपको टेंशन नहीं लेना है। <laughs> अंजलि अभी सैलरी तो शुरू होने दो, अभी तो शुरू हुआ है सैलरी, तो अभी कितनी क्लास और रह गई, अभी इतनी जल्दी जल्दी नहीं भागना, मैंने पहले कहा था। एक एग्जाम्पल देखें, चलिए एग्जाम्पल देखिए आप।
मैंने कहा बेसिक सैलरी, एक पॉइंट रह गया बताना सर। यहाँ पे बोला है ट्वेल्व परसेंट ऑफ सैलरी, तो सैलरी का मतलब क्या है सर? सैलरी का मतलब है बेसिक प्लस डीए, वो भी रिटायरमेंट बेनिफिट वाला, प्लस नहीं बस ठीक है, plus percentage fix commission, percentage fix commission, यानी वही एचआरए में जो सैलरी था ना, यहाँ पे भी सैलरी सेम रहा। चलिए sir question, sir basic salary मैंने बताया पचास हजार रुपये पर मंथ। सर डीए जो है वो पूरा रिटायरमेंट बेनिफिट वाला बता रहा हूं मैं, पांच हजार रुपये पर मंथ, पांच हजार रुपये per month. Employer contribution, employer contribution एक लाख रुपए, same amount employee contribution, interest on PF, in fact RPF nine thousand at the rate thirteen percent, nine की जगह पे मैं तेरह हजार कर देता हूं ताकि कैलकुलेशन क्या हो जाए, सिंपल हो जाए। Point number one two three four, हाँ तेरह हजार। अगला पॉइंट मैं लिख देता हूं, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस तीन सौ रुपए for one child per month. बस क्वेश्चन है, हमें तो पीएफ को बस टेस्ट करना है। अब सर यहाँ पे मुद्दे की बात आती है, क्वेश्चन आना चाहिए सर ये कौन से वाला provident fund है, रिकॉग्नाइज या अनरिकॉग्नाइज? मैंने लिख दिया आरपीएफ। क्वेश्चन में बता देगा ये रिकॉग्नाइज या अनरिकॉग्नाइज, इसमें आपको चिंता या टेंशन नहीं लेना। चलिए सर अब आपको भी थोड़ा थोड़ा हिंट जिसको मिल गया वो तो खुद कर भी सकते हैं इसको।
चलिए करे solution. Basic salary sir, basic salary पचास हजार छह लाख रुपए, डियरनेस अलाउंसेस पांच हजार इंटू में ट्वेल्व, सिक्सटी थाउजेंड। कहता है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन सर कितने का है? एक लाख, माइनस एग्जेम्प्ट अप टू कितने परसेंट? बारह परसेंट। तो सर अब हमें ना सैलरी निकालना बहुत जरूरी है, तो हमने निकाला सैलरी छह लाख रुपए बेसिक प्लस डीए, तो कितने आ गए सर ये छह लाख साठ हजार। इसका बारह परसेंट निकालो, क्या पर एनम था, पर मंथ कर देता हूं, ये लो। हाँ जी, कहा नहीं, ये तो इंटरेस्ट है, मैं भी बताता हूं। सेवन नाइन, अभी समझ में आ जाएगा। ये देखिए, पहले यहां तक देखिए सर, ये न्यू रिज्यूम में भी ऐसे ही मिलेगा, तो मैं साथ के साथ बताता जाऊंगा। ओल्ड रिज्यूम हो चाहे न्यू रिज्यूम हो, ये एप्लीकेबल है। जो चीजें न्यू रिज्यूम में नहीं मिलेगा मैं स्पेशली बोलूंगा ये नहीं मिलेगा, जिसके बारे में मैं कुछ नहीं बोलूंगा समझो वो वहां पे भी ऐसे ही रहेगा, ठीक है ना। ये आ गया पीएफ, समझ में आया? पीएफ टोटल मिला, उसमें से माइनस। अगर मान लो मैं इसे पीएफ सात सत्तर हजार ही देता, मैं यहां पे लाइन अगर एक लाख के जगह पे मैं करता सर सत्तर हजार, तो सर सत्तर हजार और एग्जेम्पशन आ रहा था सेवेंटी नाइन, तो पूरे सत्तर हजार एग्जेम्प्ट करके इसका टैक्सेबल कितना कर देते हैं हम, जीरो। समझे आप? अब बात करते हैं सर इंटरेस्ट की। सर इंटरेस्ट मिला इसे तेरह हजार, वो भी तेरह परसेंट के हिसाब से।
इंटरेस्ट मिला है इसे तेरह हजार, वो भी तेरह परसेंट के हिसाब से। तो सर तेरह हजार तेरह परसेंट के हिसाब से तो डिवाइडेड बाय थर्टीन करो, कितना एक्स्ट्रा मिल गया इसे रूल के हिसाब से। तो सर रूल चेक करते हैं। लॉ कहता है भैया बारह परसेंट से ऊपर आपका टैक्सेबल होगा और इंटरेस्ट नाइन पॉइंट फाइव परसेंट से ऊपर टैक्सेबल होगा। तो आप ध्यान दीजिए यहां पे दो तरीके करने के, कितना एक्स्ट्रा मिला ये पता कर लो। तो सर यहां पे एक्स्ट्रा मिला है हमारा थ्री पॉइंट, तो ये जो थ्री पॉइंट एक्स्ट्रा निकल के आएगा ना, तेरह हजार डिवाइडेड बाय थर्टीन इंटू पैंतीस सौ, जो ये पैंतीस सौ निकल के आया सीधा डायरेक्ट टैक्सेबल आ गया निकल के ये, क्योंकि हमने एक्स्ट्रा वाला निकाला है। दूसरा ये हो सकता है कि एग्जेम्प्ट कितना होगा सर, ऐसे निकलेगा वो, एग्जेम्प्ट कितना होगा सर, तेरह हजार मिला डिवाइडेड बाय थर्टीन परसेंट और एग्जेम्प्ट होता है nine point five percent, that is, तो मैं क्या करूंगा यहां लेस एग्जेम्प्ट नाइंटी, अल्टीमेटली टैक्सेबल क्या आ गया, ऐसे दिखाएंगे। बताइए कोई दिक्कत है यहां तक? आपकी इच्छा है सर जैसे मर्जी करिए, आप अगर माइनस एग्जेम्पशन दिखाना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो मैं इंटरेस्ट लिखूंगा और डायरेक्ट पैंतीस सौ भी दिखा सकता हूं। दोनों कहानी एक ही है, समझ का फेर है, जो बच्चा कंफ्यूज होना चाहता है वो हो गया। क्लियर है दोनों में से? क्योंकि जितने परसेंट के बराबर जो होता है ना, अगर डिवाइड में उतने ही परसेंट करते हैं तो वो हंड्रेड परसेंट के इक्वल आ जाता है ऑटोमेटिकली, समझे सर? अब इसके बाद क्या था हमारा पांचवा पॉइंट, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस। तो children education allowance, children education allowance sir तीन सौ रुपये मिला था एक बच्चे के लिए हर महीने का, तो तीन सौ इंटू में बारह मिल गया हमें छत्तीस सौ। लॉ कहता है सौ रुपये इंटू में बारह कितने, तो जैसे आपको ये याद है ना, ऐसे धीरे धीरे पूरी सैलरी भी याद हो जाएगी अगर हम इतने सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लें तो। तो सर चौबीस सौ टैक्सेबल आपका, मैं सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन में मैंने बोला नहीं रिक्वायरमेंट, तो मैं बोल देता हूं, आप निकालिए G T S gross total salary, क्योंकि ज्यादा आगे ले जाके क्या फायदा, फिर पचास हजार दिखाऊं। किसी को डाउट सर? पीपीएफ देखो, अब बच्चे पूछ रहे हैं पीपीएफ फुल एग्जेम्प्ट होता है, पीपीएफ हमारा पीएफ से अलग होता है।
मैं डिस्कस कर लूंगा जब पीपीएफ आएगा, वो 80C में डिडक्शन मिलता है। देखो पीपीएफ क्या होता है, मैं बेरोजगार, मैं कुछ नहीं कर रहा, मैं कहीं काम भी नहीं कर रहा, तो पोस्ट ऑफिस या किसी बैंक में बोलूंगा मेरा भाई पीपीएफ का खाता खोल दे, वो खोल देगा, उसमें हर बार मैं अपनी इच्छा से पैसे जमा कराता रहूंगा, that is a PPF not a salary का पार्ट। और ये क्या है, सिर्फ ओनली पीएफ यानी provident fund, वो होता है पब्लिक provident fund, कोई भी आओ पैसे जमा कराओ, वो हो गया पब्लिक, वो सैलरी का पार्ट ही नहीं है, वो सैलरी से लेना ही देना नहीं है उसका। और ये तो बता दिया, एक बच्चे ने आरपीएफ पूछा था, विड्रॉल फुल एग्जेम्प्ट है, यस आरपीएफ का फुल एग्जेम्प्ट है। बताइए यहां तक किसी बच्चे को कोई डाउट? एक ने पूछा ये पास्ट अनइनकम, ऐसा नहीं है पास्ट अनइनकम इनकम बाहर से तो आया नहीं, इंडिया का ही है। सर ये सेवन नाइन टू डबल जीरो कैसे आया सर, ये सेवन नाइन टू डबल जीरो बता दें प्लीज। तो sir seven nine two double zero आया छह लाख साठ हजार का ट्वेल्व परसेंट। इंटरेस्ट वाला सर एक बार और समझा दो। देखिए क्वेश्चन में मैंने क्या लिखा कि इंटरेस्ट ऑन आरपीएफ थर्टीन थाउजेंड, आपको तेरह हजार का ब्याज है वो अर्न कर चुके हो, मिला, विड्रॉल नहीं किया, तेरह हजार का ब्याज आप कमा चुके हो, और तेरह हजार के ब्याज आपको जो मिला है ना वो तेरह परसेंट के हिसाब से मिला है। लॉ कहता है कि नाइन पॉइंट फाइव तक एग्जेम्प्ट करेंगे। तो सर मैं ब्याज है ये, तो इसको फुल ब्याज अगर निकालने को बोलूं, सिंपल सा एक बात समझना, मैंने बोला दस रुपए ना दस परसेंट के बराबर है, बताओ फुल अमाउंट क्या आएगा? तो आप करोगे सर दस गुना में दस और फुल हंड्रेड परसेंट होगा तो सौ होगा, क्योंकि मैंने बोला दस रुपए दस परसेंट के बराबर है तो सौ रुपए रहा होगा पूरा अमाउंट, जिसका दस परसेंट निकालोगे तो परसेंटेज नीचे डिवाइड कर दिया और मल्टीप्लाई जो करोगे वो निकल के आएगा। तो सर मैंने परसेंटेज यहां पे नीचे डिवाइड कर दिया, मल्टीप्लाई मुझे थ्री पॉइंट फाइव चाहिए था तो थ्री पॉइंट फाइव आया, मल्टीप्लाई थर्टीन से डिवाइड किया मुझे नाइन पॉइंट फाइव चाहिए तो नाइन पॉइंट फाइव आया, थ्री पॉइंट फाइव टैक्सेबल था तो इसलिए सीधा टैक्सेबल आया, नाइन पॉइंट फाइव एग्जेम्प्टेड वाला था तो वो एग्जेम्प्टेड अमाउंट आया। जब आप एग्जेम्प्टेड वाला अमाउंट निकालोगे तो क्या करके दिखाओगे, माइनस करके दिखाओगे। जब आप डायरेक्ट टैक्सेबल वाला अमाउंट लोगे तो क्या करोगे, डायरेक्ट टैक्सेबल कर दोगे। बस सिंपल सी ये कहानी है। बताइए कोई दिक्कत?
सर वो सत्तर के वाला कैसे होगा, सेवेंटी के वाला कैसे होगा? अच्छा बच्चे पूछ रहे हैं सर एक बार ना आप ना साइड में ये भी बता दो सर सत्तर हजार वाला कैसे होगा। तो सत्तर हजार वाले का मैं थोड़ा सा व्हाइट मार्कर से यहाँ कर देता हूँ, समझ में आ जाए। मान लेते हैं कि यहाँ पे क्या आ जाएगा सत्तर हजार, और रूल के हिसाब से देखा जाए तो सेवेंटी नाइन बनता है, तो भैया सेवेंटी नाइन तो ज़्यादा ही होता है, सत्तर हजार हो जाएगा पूरा एग्जेम्प्ट, और यहाँ पे पीएफ के नाम पे आ जाएगा जीरो अगर सत्तर हजार रहा तो। समझे? कोई परेशानी कोई समस्या इसमें? पीएफ पूरा दिमाग के अंदर गया भैया, पीएफ पहले पता तो चले होता क्या है, और एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन, यानी सैलरी का क्वेश्चन आएगा ना तो दस पॉइंट आएँगे पंद्रह नंबर में, लेकिन आपको सारे प्रोविजन पता है ना तो बीस मिनट में सैलरी का क्वेश्चन खत्म कर दोगे आप। बीस, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट में आराम से खत्म हो जाएँगे। क्या करना है? टोटल टोटल ही तो करना है। दस पॉइंट आया सबको जोड़ना ही है, कुछ पार्ट को नहीं जोड़ना, कुछ पार्ट को जोड़ना है, कुछ पार्ट में कुछ माइनस करके जोड़ना है, यही तो रहेगा हमारा अभी तक देख रहे हैं। लेकिन इसके लिए सारे पॉइंट याद होने चाहिए। देखिए children education allowance, social expenditure, handicap के लिए ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस था। इसके बाद हमने क्या देखा था, एचआरए में तीन पॉइंट देखे थे। कौन से पॉइंट देखे थे? आपका एक्चुअल पेड, उसके बाद हमारा टेन परसेंट माइनस में आ, आपका रेंट पेड माइनस में टेन परसेंट, पचास परसेंट, चालीस परसेंट सिटी के ऊपर डिपेंड करता है। एंटरटेनमेंट अलाउंस था, एक्चुअल रिसीव बीस परसेंट सैलरी पाँच हज़ार मैक्सिमम लिमिट, प्रोफेशनल टैक्स में था, ये अमाउंट ऐड करेंगे, ये अमाउंट लेस करेंगे, ग्रेड सैलरी वहां भी ध्यान देना है। उसके बाद क्या था, ड्यू बेसिस, वहां भी ध्यान देना है। तो सारे पॉइंट अगर आपके दिमाग में रिमाइंडेड है और आपको याद है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन आपको अगर प्रोविजन भूल गए, मान लो पीएफ भूल गए, जीरो नंबर, उसने बोला टैक्सेबल सैलरी निकालो, तो आपका यही गलत निकलेगा, फिर आगे भी गलत होता जाएगा। टैक्सेबल इनकम पूछ लिया तो वहां भी गलत हो जाएगा आपका। समझे बात आप? फिफ्टीन मार्क्स का आएगा ये क्वेश्चन और फिक्स रहता है फिफ्टीन मार्क्स का। अभी तक तो देखो उन्नीस सौ छिहत्तर से अभी तक जब से मैंने देखा है पेपर, पुराने पेपर अगर टेन ईयर पास्ट ईयर के मैं क्वेश्चन पेपर को देखूं तो पचास सालों की अगर मैं बात करूं तो पंद्रह नंबर का आया है। आपकी किस्मत खराब हुई तो मैं कह नहीं सकता। पचास सालों तक तो यह है कि पंद्रह नंबर का जी देंगे क्वेश्चन, ये हंड्रेड परसेंट देंगे ये। चाहे आपका वो भी होता था ना एग्जाम, एक कौन सा होता था, वो भी, हाँ ओपन बुक एग्जाम देख के लिखते थे जिसमें, तो, <laughs> तो उसके अंदर भी आता था। एक चीज और देख लो, अगर मैं बोलता यहाँ पे इंटरेस्ट, मैं पॉइंट बोलता जाता हूं, अगर मैं बोलता कि इंटरेस्ट तेरह हजार जो मिला है ना वो सेवन पॉइंट फाइव के हिसाब से मिला है, तेरह हजार जो मिला सेवन पॉइंट फाइव के हिसाब से मिला, तो गवर्नमेंट ने तो नाइन पॉइंट फाइव एग्जेम्प्ट कर रखा है, हमें मिला सेवन पॉइंट, तो गवर्नमेंट के एक्सपेक्टेशन से तो कम ही है, तो इंटरेस्ट फुल्ली क्या हो जाता उसके इसमें एग्जेम्प्ट, इंटरेस्ट कुछ भी टैक्सेबल। समझे बात, क्लियर?
आ, अरे वो तो मिल गया ना साहब, नहीं नहीं टू पॉइंट नहीं नहीं गवर्नमेंट ने नाइन पॉइंट फाइव तक एग्जेम्प्ट करा। एक बच्चा पूछा सर दो परसेंट क्या और कौन कौन देगा भाई दो परसेंट? आपको ब्याज ही सेवन पॉइंट फाइव परसेंट फिक्स कर दिया गया है, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट आपको ब्याज मिल गया, बस बात खत्म। और कोई दो परसेंट गवर्नमेंट से नहीं बोलोगे कि मुझे दो परसेंट एक्स्ट्रा दो, वही मिलेगा, मिल गया वही। लेकिन जब एक्स्ट्रा मिल जाता है तो गवर्नमेंट आपके पास आ जाता है, सैलरी में जोड़ो उसे, ठीक है। एक और क्वेश्चन हो जाए यूआरपीएफ पे सर, एक और क्वेश्चन देखें यूआरपीएफ पे। Basic salary DA retirement benefit वाला पर एनम लिखा है, employer contribution in employer contribution in URPF पच्चीस हजार, same amount by employ, interest, interest का तो पॉइंट ही नहीं आएगा। CCA city compensatory allowance पाँच सौ per month, calculate gross total salary. देखिएगा जिन बच्चों ने बुक ले रखा है, मैं हर बच्चों को बोलूँगा किताब को भी जरूर पढ़िए। मैं चीज़ों को आसान करके आपको समझा तो रहा हूँ, लेकिन किताब पढ़ेंगे तो ज़रूर आपको थोड़ा बहुत फ़ायदा एक्स्ट्रा मिलेगा। तो आप किताब को भी ज़रूर रीड करें कि क्या बोला था मैंने, क्या बोला था, कॉन्सेप्ट को मैच जरूर करें, तो उससे क्या फ़ायदा मिलेगा आपका, स्ट्रांग हो जाएगा कॉन्सेप्ट। सर बेसिक सैलरी क्या है सर? बेसिक सैलरी हो गया सर दस हजार इंटू में बारह, एक लाख बीस हजार। डीए retirement बेनिफिट पंद्रह हजार, यूआरपीएफ कुछ भी नहीं आएगा, सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस पांच सौ रुपए, बारह छह हजार। देखिए इसमें एक बीस, एक पैंतीस और देखिए मैंने क्या कहा था आपको कि जब हमारा एम्प्लॉयर या एम्प्लॉय जमा करेगा तो सैलरी का पार्ट ही नहीं है सर। मैंने लिखा था ना ये रहा, नॉट पार्ट ऑफ, तो सर एम्प्लॉयर ने पच्चीस हजार दिए, सैलरी का पार्ट नहीं है तो सैलरी में जोड़े क्यों? जमा करते टाइम पे हम सैलरी के रिगार्डिंग कंसिडर नहीं करते, लेकिन जब निकालेंगे तब होगा। तो आप समझ सकते हो यूआरपीएफ पे जब क्वेश्चन आएगा ना तो वो निकालने वाला ही आएगा, और आरपीएफ वाला पे जब क्वेश्चन आएगा तो जमा करने वाला होगा। यानी यूआरपीएफ हमेशा रिटायरमेंट के टाइम पे दिया जाएगा आपको, मैक्सिमम चांसेस है यूआरपीएफ आपको रिटायरमेंट के टाइम पे दिया जाए। देखिए ये आपके सामने क्वेश्चन किया और आपके सामने कैलकुलेशन है, दोनों एम्प्लॉय एम्प्लॉयर। देखो एम्प्लॉय का तो पहले भी टैक्सेबल नहीं था, आप क्वेश्चन में देखिए एम्प्लॉय का जो होता है ना, बच्चे पूछ रहे हैं सर एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर का दोनों एग्जेम्प्ट होगा क्या? मैं पहली बात बता दूं, इसकी सैलरी जो ये दिखा रहा हूं ना मैं पचास हजार रुपए, ये टोटल सैलरी है इंक्लूडिंग, अब इसमें से पांच हजार कटे होंगे तो पूरे पचास जब आपने टैक्सेबल कर ही दिए, पांच हजार जो कटे वो भी जुड़ ही गए हैं, तो अल्टीमेटली अगर आप पांच हजार रुपए और जोड़ोगे तो सैलरी तो पचपन हो जाएगी उसकी, लेकिन उसको इन हैंड पता है कितना मिला होगा, पैंतालीस। मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, लेकिन आपको एग्जामिनर ने बेसिक सैलरी कितना बताया, पचास, तो आप पूरा पचास ले रहे हो। तो अगर कोई पूछता है ना सर एम्प्लॉय वाला कंट्रीब्यूशन क्या सैलरी का पार्ट है, मैं बोलूंगा हंड्रेड परसेंट टैक्सेबल है सर ये, क्योंकि अगर टैक्सेबल नहीं होता तो वो कितना होता, पैंतालीस हजार इंटू में बारह लेता मैं, लेकिन मैंने कितना लिया यहां पे पचास हजार, तो वो अलग से विजुलाइज नहीं होता हमें, इसलिए एम्प्लॉय वाला कंट्रीब्यूशन ऑलरेडी ऐड हो चुका होता है, तो हम एम्प्लॉय वाले कंट्रीब्यूशन को ना तो आरपीएफ में छेड़ते हैं ना यूआरपीएफ में छेड़ते हैं। ये देखिए sir C C C C C E A तो मैंने नहीं लिखा, C C A city compensatory allowance, ये एग्जेम्प्ट नहीं है, फुल्ली टैक्सेबल है, पर्सनल अलाउंसेस के अंदर आ जाता है जब आपने करा हो तो। एक बार देखें दोनों पॉइंट को एक साथ, आप ध्यान से देखिएगा।